बड़ी खबर आ रही है अजमेर की मसूदा से जहाँ पर बीजेपी ने अपने प्रत्याशी को वहाँ बदल दिया है भाजपा ने एक सीट पर चहरा बदला है मसूदा से बड़ी खबर भाजपा ने एक सीट पर अपना चहरा बदल दिया है पर भाजपा ने बदला प्रथ्याशी किल ही अभिशेक सींग को यहां टिकेट दिया गया था अब अभिशेक की जगादवुद्र सींग को टिकेट दिया गया गया देखिए इस वक्त की बड़ी खबर है जहां पर अजमेर के मसुदा से BJP ने अपना प्रत्याशी वदल दिया है मसुदा पर पहले भाजपा प्रत्याशी के तौर पर अभी शेक को टिकेट दिया गया था लेकिन अभी हाल ही में अपना डिसीजन वदलते हुए वहाँ पर देविंद्र को अपना उम्मीदबार बीजेपी ने चुन लिया है वीरेंद्र माप कीजिएगा बीरेंद्र को अपना प्रत्याशी चुना है भाजपा ने एक सीट पर यहाँ चेहरा बदल दिया है मसुदा सीट पर बीजेपी ने अपना प्रत्याशी बदल दिया है पतादे कि पहले यहाँ पर अविशेक को टिकेट दिया गया था कल ही अविशेक सिंग को यहाँ पर अपना प्रत्याशी चना गया था लेकिन अभी हाल ही में बीरिंदर सींग को टिकेट दिया गया है और इसी खबर पर जादा जानकारी के साथ हमारे संबादाता कान सिंग हमारे साथ जुड़ गए है लेकिन अभी हाल ही में खबरे सामने आई है कि उन्होंने अपना प्रत्याशी वदलते हुए बीडिंदर को यहां पर टिकेट दिया है तो क्या कुछ ऐसे कारण सामने आ रहे हैं जो बीजेपी ने अपना प्रत्याशी वदला कि मतूदा से पहले अभी शेक को पत्याक्ति गोशित किया था उसका कारण यह था कि उन्होंने तक से शुपा के वो जाती से महराथ है और राजपूद के बनकर उन्होंने अपना प्रत्याशी वहां पेश किया था काल से देखिए अब कितना प्रभाव इस सीट पे पड़ सकता है क्योंकि पहले अभी शेक को टिकेट दिया गया था लेकिन अब अपना डिसीजन चेंज करते हुए आपर बीरेंद्र को टिकेट दे दिया गया है तो वहां कुछ क्या कुछ माहूल देखने को मिल रहा है बतादू कि वो अभी शेक एक एक एसा टिकिस दिया गया था जो दो लाख सिस्तर अजार 502 मत्दाटा यहां विजान सबसे उट्र मैं है लेकिन उसको 502 मत्दा भी उसको टीक तभी पैचानते से और बिजेंद्र सिंधिक एक संधन के कारेकरता है उनको टिकिर देद्द द खन्यवाद. खन्यवाद.